1966 से लेकर 1985 तक Chandigarh में पहले भी सेंट्रल सर्विस रूल ही लागू थे। Chandigarh के एम्प्लॉयज ही लगातार ये मांग कर रहे हैं पिछले कई सालों से कि उनको केंद्रीय कर्मचारियों के बराबर ही पे स्केल मिलना चाहिए। तो ये उनकी मांग को ध्यान में रखते हुए, हजारों पंजाबी जो Chandigarh में काम करते हैं उनकी मांग को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार उनको फायदा दे रही है। दुख इस बात का है कि कांग्रेस और अकाली दल, जिनको आम आदमी पार्टी पर यह दबाव बनाना चाहिए कि भैया आप भी पंजाब के कर्मचारियों को फायदा दो, वो वो ना करके आम आदमी पार्टी के ट्रैप में फंस करके इस विषय को गलत दिशा में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने Chandigarh के जो कर्मचारी हैं उन पर सेंट्रल सर्विस रूल लागू करने की जो बात कही है, उससे पंजाब के किसी भी अधिकार का लेश मात्र भी हनन नहीं होता है। लेश मात्र भी। पंजाब का जो अधिकार है Chandigarh पर वो यथावत कायम है। ये तो Chandigarh के कर्मचारियों की लंबे समय से मांग थी कि भाई उनको भी केंद्रीय कर्मचारियों वाले जो फायदे हैं मिलने चाहिए। मैं हैरान हूं इस बात से कि आम आदमी पार्टी की जो सरकार चल रही है पंजाब में, उनको तो खुश होना चाहिए कि हजारों पंजाबी जो यूटी कैडर के एम्प्लॉई हैं उनको अगर केंद्र सरकार कोई सुविधाएं दे रही है, अगर इससे उनकी आय बढ़ रही है तो उससे तो फायदा ही है, उसके नुकसान क्या है। लेकिन उनको चिंता इस बात की है कि Chandigarh के एम्प्लॉइज को जब ये सब मिल जाएगा केंद्र सरकार के फायदे, तो पंजाब के एम्प्लॉइज भी अब पंजाब सरकार से मांगेंगे कि सातवां पे कमीशन लागू करो। तो भगवंत मान साहब को तो ये चाहिए कि सातवां पे कमीशन तुरंत पंजाब में लागू करें। जो फायदा केंद्र सरकार यूटी के एम्प्लॉइज को अब दे रही है या बाकी केंद्रीय कर्मचारियों को मिल रहा है, वो पंजाब के कर्मचारियों को क्यों ना मिले। और दूसरी एक बात बार बार ये जो आ रही है, 1966 से लेकर 1985 तक Chandigarh में पहले भी सेंट्रल सर्विस रूल ही लागू थे, सिर्फ पंजाब का वेतनमान था। और इसके भी आगे 1986 से 1 जनवरी से लेके और 1 मार्च 1991 तक सेंटर के सर्विस रूल भी थे और सेंटर के पे स्केल भी लागू थे। तो इतने 25 साल तक अगर यहाँ सेंटर के सर्विस रूल थे तो क्या उससे पंजाब के अधिकारों को कोई हनन हो गया था? ये तो सीधा सीधा सिर्फ इतना मामला है कि एम्प्लॉइज ने Chandigarh के कहा, क्योंकि पंजाब में उस समय स्केल ज्यादा थे, कि भाई हमें तो पंजाब पैटर्न पर ही स्केल दे दो और पंजाब पैटर्न पर ही सर्विस रूल दे दो, तो उन्नीस सौ बानवे में नोटिफिकेशन हो गया। लेकिन अब चूंकि Chandigarh के एम्प्लॉइज ही लगातार ये मांग कर रहे हैं पिछले कई सालों से कि उनको केंद्रीय कर्मचारियों के बराबर ही पे स्केल मिलना चाहिए, तो ये उनकी मांग को ध्यान में रखते हुए, हजारों पंजाबी जो Chandigarh में काम करते हैं उनकी मांग को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार उनको फायदा दे रही है, तो इससे आम आदमी पार्टी को क्या तकलीफ है। और एक बात मैं और यहां स्पष्ट कर देना चाहता हूं, ये सिर्फ सर्विस रूल की जो अमेंडमेंट होगी उनके पे स्केल को लेकर के, उनकी जो रिक्रूटमेंट की एज है उसको लेके होगी। जो यूटी के रिक्रूटमेंट के नियम हैं, भर्ती की जो नियम है वो यथावत रहेंगे। जो पंजाब को एडवांटेज भर्तियों में है वो यथावत रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन किसी प्रकार का नहीं होने जा रहा है। जो डेपुटेशन के पंजाब के एम्प्लॉई हैं उसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होने जा रहा है। तो ये जो एक भ्रम फैलाने का काम आम आदमी पार्टी कर रही है, और मुझे दुख इस बात का है कि कांग्रेस और अकाली दल, जिनको आम आदमी पार्टी पर यह दबाव बनाना चाहिए कि भैया आप भी पंजाब के कर्मचारियों को फायदा दो, वो वो ना करके आम आदमी पार्टी के ट्रैप में फंस करके इस विषय को गलत दिशा में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं।
सर, आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है हरपाल चीमा ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने, इसी बात को लेकर।
देखिए, मैं तो हरपाल चीमा जी को ये कहना चाहता हूं कि आप वित्त मंत्री हैं, आप तुरंत ये काम करें कि कल सुबह जिस प्रकार केंद्र सरकार ने यूटी के एम्प्लॉइज को पे स्केल दिया है, उसी प्रकार पंजाब के एम्प्लॉइज को भी सेवंथ पे कमीशन तुरंत दें। पंजाब के कर्मचारियों को, जो लाखों कर्मचारी हैं, उनको फायदा दें और जो यूटी के एम्प्लॉइज को फायदा मिल रहा है उनको रहने दें, उनका नुकसान मत करें।
सर, अकाली दल और आम आदमी आम आदमी पार्टी आपको घेरने की बात कर रहे हैं।
देखिए, इसमें कोई बात है ही नहीं, किसी को फायदा दिया है इसमें। तो जो Chandigarh के एम्प्लॉइज को यह सेंट्रल सर्विस रूल लागू किए हैं, आप उनसे पूछ लीजिए कि वो इससे खुश हैं कि नहीं खुश हैं। तो इसमें पॉलिटिक्स ना करते हुए पंजाब के कर्मचारियों का हित देखिए आम आदमी पार्टी सरकार और अकाली दल को भी मैं कहना चाहता हूं, वो आम आदमी पार्टी से मांग करें कि पंजाब के कर्मचारियों को फायदा दो।
सर, शाह जी के यहाँ आने को लेकर आप कैसे देखते हैं?
नहीं, उन्होंने बहुत सारे उद्घाटन किए हैं, Chandigarh को बहुत सारी विकास की नई परियोजनाएं मिली हैं और Chandigarh के जो कर्मचारी हैं उनकी लंबित मांगों को भी उन्होंने पूरा किया है। हम तो इसका स्वागत करते हैं। और मैं एक बार फिर दोहराना चाहता हूं, Chandigarh पर पंजाब का जो हक है वो यथावत कायम है, उसमें कोई भी कंप्रोमाइज करने का सवाल ही पैदा नहीं होता है।